ये राज स्टूडियो को सबसे पहले बधाई देना चाहूँगा क्योंकि ये जो प्लेयर्स के लिए आप लोग जो कर रहे हैं तो ये ये मेरा भी टारगेट होता था कि मुझे ये मारना है गोल और मेरा नाम पेपर में आना है, पेपर में आना है, फ़ोटो छपना है। तो ये छोटे छोटे ड्रीम्स आपको लाना पड़ेगा। ये राज स्टूडियो एक प्रोत्साहन कर सकता है खिलाड़ियों को। तो ये भी एक बहुत अच्छा आपका जो ये जो शुरुआत की है, बहुत अच्छा शुरुआत है।
नमस्कार सभी आदरणीय दर्शकों को फिर से एक बार स्वागत है Raj Studio Wala यूट्यूब चैनल में। और आज के इस एपिसोड में हम आप सबों का स्वागत करते हैं। प्यारे दोस्तों, आप सबों ने हमारे पिछले जितने भी एपिसोड्स रहे उसमें आपने हमारी सराहना की, हमें अपना आशीर्वाद दिया, अपना प्यार दिया और सबसे बड़ी चीज़ आपने अपना अच्छा सुझाव हमें दिया। इसके लिए आपको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, कहा जाता है कि जुनून एक ऐसी चीज़ है जिससे कुछ भी चीज़ पाया जा सकता है। अगर खुद में जुनून हो तो आप मंजिल जितना भी कठिन हो आप उस मंजिल तक पहुंच ही जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आज हम ऐसे ही एक शख्सियत से आप, आपकी मुलाकात कराएंगे जिन्होंने, जिनके जुनून ने उनको बहुत कुछ दिया है, आ, नाम दिया, शोहरत दी और सबसे बड़ी चीज़ की बहुत से लोगों के दिलों में उन्होंने अपना स्थान बनाया है। ये बहुत बड़ी बात होती है। तो आज हम रांची शहर से थोड़ी दूर, आ, जिसका मैं आपको लोकेशन बतलाना चाहूँगा, आप मोराबादी से होते हुए बोड़िया आएंगे, बोड़िया से होते हुए आप चंदवे आएंगे और चंदवे से हुंदूर एक खूबसूरत सी बस्ती है, उसी बस्ती के निवासी हैं हमारे झारखंड के सुपरस्टार, जी हाँ, झारखंड के सुपरस्टार, हमारे भारतीय टीम के सदस्य, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉलर SUBODH KUMAR Mahto. तो आज हमारे साथ है SUBODH KUMAR Mahto. स्वागत है सुबोध आपका।
Thank you भैया।
और कैसे हैं सुबोध?
एकदम ठीक है भैया, आप लोग कैसे हैं सब?
बिल्कुल अच्छे हैं सुबोध। आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी होती है आ, क्योंकि आ, मैं बताना चाहूँगा कि मैं सुबोध से आ, इसलिए बहुत ज़्यादा खुश रहता हूँ कि ये आ, हमारे रांची के कुछ चुनिंदा खिलाड़ियों में से हैं जिन्होंने आ, बहुत कुछ पाने के बाद भी, आ, जैसे नौकरी हो गई, लेकिन इनका जुनून अभी तक कम नहीं हुआ है। चाहे इनके फिजिक के बारे में बात करूं या फिर इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं, आ, मैं तब से इनको देखा हूं, इनके मैच मैचेस को मैं आ, कवर करता हूं और तब से देखा हूं जब सेंट जॉन्स स्कूल में एक छोटा सा लड़का फुटबॉल खेलता था, तब से मैं इनको देखता हुआ आया हूं। और उनका परफॉर्मेंस तब का और अब का लगभग मुझको तो कोई अंतर नज़र नहीं आता। मैं हमेशा ही देखता हूं कि ये अपने पूरे हंड्रेड परसेंट अपना जो डेडिकेशन होता है वो दिखाते हैं फुटबॉल के लिए। तो सुबोध, सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा कि ये सब इतनी खासियत के पीछे राज क्या है?
राज कुछ नहीं है भैया, बस ये आप लोगों का दुआ है, आप लोग खेलते थे और अभी तक खेल रहे हैं और अभी तक जो मतलब एक होता है सीनियर ही सब एक मार्गदर्शन होता है। तो ऐसे हमारे लाइफ में बहुत से सीनियर्स आए जो कि परफॉर्मेंस को लेके कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। एज बोलते डजेंट मैटर, फिटनेस मैटर करता है।
यस या
तो जब भी मैं ग्राउंड में पर्सनल ट्रेनिंग करता हूँ, मुझे अगर मैं कहूँ कि 90 मिनट के लिए मुझे टीम का ज़रूरत नहीं है, फिर भी एक फुटबॉल प्लेयर को टीम तो चाहिए, बट अगर हमें टीम अवेलेबल नहीं मिल रहा है, अगर नहीं हो रहा है, तो हम इंडिविजुअल भी हम अपने आप को रेडी कर सकते हैं। वो मेंटली और फिजिकली और विद डिसिप्लिन प्रिपेयर होना पड़ता है।
सुबह एक चीज़ जानना चाहूँगा कि आप आज इस मुकाम पे हैं, आप टाटा फुटबॉल एकेडमी में रहे, वहाँ से पास आउट किया आपने, रांची के अच्छे टीम से आपने खेला है। सुबोध, आपने सबसे ज़्यादा किस चीज़ पे फोकस किया?
मैं सिर्फ और सिर्फ अपना जो मतलब एम था कि मुझे एक ही चीज़ नज़र आता था, वो है कि अगर मैं ये नहीं करूँगा तो मेरा लाइफ में कुछ नहीं है, मैं मतलब पीछे पलट के मुड़ नहीं सकता हूँ और जाऊँगा तो मुझे वहाँ निराश के अलावा कुछ नहीं मिलेगा मिलेगा। तो मेरा यही एम था कि अगर मैं कुछ कर रहा हूँ तो मैं दिलो जान से करूँ, चाहे मेरा इसमें कुछ भी चले जाए। मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं था, बट पाने के लिए अगर एक भी छोटा भी चीज़ मिलता था मेरे लिए बहुत बड़ा चीज़ था वो। तो यही जुनून जो था, छोटा से था, चूँकि देख रहे हैं मेरा विलेज कितना दूर है सिटी से, तो मतलब एक मुझे एक बचपन से शौक़ था, क्योंकि चाचा लोग थोड़ा खेलते थे, उनको देखते थे, उनको सबको देख के थोड़ा इंटरेस्ट तो था, बट ऐसा इंटरेस्ट हुआ कि मुझे कुछ खेल में करना है। वो स्कूली टाइम से ही मुझे पता चला कि मुझे खेल में करना है, और चूँकि खेल में आया हूँ तो मैं अभी आप शायद पता नहीं होगा, मैं फ़ुटबॉल से ज़्यादा क्रिकेट को पसंद करता था और मैं क्रिकेट के लिए जान भी दे सकता था। ऐसा मेरा मतलब एम था क्रिकेटर बनने के लिए। अगर मैं स्कूल में जब था, मैं सोचता था कि फादर का सिचुएशन तो मुझे पता था, वो मैं बताना नहीं चाहता, बट ऐसा मैं मेरा सोच था कि मैं रात में रिक्शा भी चलाऊंगा, बट मैं क्रिकेट तो ज़रूर खेलूंगा और बन के दिखाऊंगा, मैं कुछ भी करके दिखाऊंगा। तो ये मेरा एम था।
जुनून इनके साथ ज़बरदस्त जुनून कहा जा सकता है। पाना चाहते थे किसी और राह से मंजिल को, पर मंजिल मिली किसी और राह से। आ, बिल्कुल इससे पहले भी मैं जब बात कर रहा था अभी रांची के अच्छे खिलाड़ी राहुल खोया से, तो वे भी एक क्रिकेट प्लेयर थे। राहुल आपके जूनियर है, राहुल राहुल खोया सुबोध। तो फिर वे भी फुटबॉल की तरफ उनका खिंचाव हुआ और वे भी आज अच्छा अच्छे मुकाम पर है। राहुल, बात करना चाहूँगा सुबोध की शुरुआती दिनों में आपको कैसी कठिनाई आती थी? आप ये तो मैंने आज देखा कि रांची शहर से काफ़ी दूर है आपका ये गांव, तो शुरुआती क्षणों में जब आप प्रैक्टिस के लिए जाते थे आते थे तो किन किन कठिनाइयों का सामना आपने किया?
कठिनाई तो हुआ बट एक उस टाइम इतना जुनून था कि वो मुझे पता नहीं चलता था बट अभी मैं देखता हूँ तो लगता है कि अभी जैसे मैं किसी एक लड़के को भेजूँ यहाँ से कि आप ट्रेनिंग के लिए साइकिल से जाओ संजोन्स तो एक दिन भी नहीं जाएगा।
शायद।
शायद जाएगा तो वापस शाम में आएगा। तो एक एक तरह से आप बोल सकते हैं कि जो जुनून था वो मुझे खुशी होता था जाने के टाइम में कि मैं जाता था और सीधा स्टार्ट करता था दौड़ना। तो मैं उसे कठिनाई नहीं बोलूँगा, एक इंजॉय के तौर पे मैंने लिया है वो लाइफ को और मैंने मतलब कठिनाई तो नहीं बोल सकते, पर मुझे मतलब खुशी महसूस होता था।
खुशी महसूस होता है। ठीक है आ, आ, बहुत कम ऐसे जिगर वाले मिलते हैं जिन्हें जो कठिनाइयों को मुस्कुरा कर अपने जीवन में स्वीकार करते हैं। बहुत अच्छी बात है सुबोध। सुबोध बचपन में आप काफ़ी शरारती थे जैसा सुनने को मिला है।
<laughs> शरारती थे मतलब जो आप देख रहे कि ये एरिया था तो बचपन में ऐसी कुश्ती टाइप का होता रहता था और कंप्लेन हमेशा घर में जाता था कि आज तुम्हारा बेटा इसको मार दिया, घर से उनका घर से मार पड़ता था। और जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मुझे खेलने के लिए घर से एक परसेंट भी अलाउ नहीं था।
अलाउ नहीं।
तो हम लोग सिर्फ छुप छुप के भागते थे खेलने के लिए, स्कूल जाते थे और स्कूल दोनों भाई में मतलब साइकिल जो पहले फेंकेगा खाएगा वो खेलने भागेगा। तो ये हमारा सिचुएशन था। और जैसे मैं आता था साइकिल फेंक देता था और खाना खा के सीधा भागते थे, ग्राउंड जाते थे।
सीधे ग्राउंड जाना है।
तो इस सिचुएशन में मतलब ऐसे ही था।
हाँ। सुबोध पढ़ाई लिखाई आपकी कहाँ से हुई?
पढ़ाई लिखाई मैं स्कूली में कुछ तक मैं संजो प्रेमचंद स्कूल में पढ़ा हूँ, फिर मैं संत जोन्स में ट्रेनिंग के लिए गया हूँ, उसके बाद मैं टाटा फुटबॉल एकेडमी में गया, उसके बाद मैं एन आई ओ एस जो ओपन स्कूलिंग होता है वहाँ से मैं टेंथ क्लियर किया।
टेंथ क्लियर किया। अच्छा सुबोध मैं जानना चाहूँगा कि आ, रांची के शायद आप पहले पहले नहीं दूसरे खिलाड़ी हैं जो टाटा फुटबॉल एकेडमी से पास आउट किए हैं। क्योंकि शायद हमारे समय में तो नितिन प्रधान थे जो हमारे बैच के थे उसके बाद मैं आपका नाम ही जान रहा हूँ। थोड़ा टाटा फुटबॉल एकेडमी में जाने की क्राइटेरिया जो है और वहाँ का जो प्रैक्टिस शेड्यूल है ये सब के बारे में कुछ बताएँ ना आप।
वहाँ जाने का जो क्राइटेरिया है अंडर फोर्टीन और अंडर सिक्सटीन है, तो एक ट्रायल होता है ऑल ऑल इंडिया बेसिस पे और उसके लिए आप जाने के पहले बहुत प्रिपरेशन आप मतलब सब तरफ से आपको अच्छा होना पड़ेगा। वो अच्छा को वो लोग वहाँ पे जाके पॉलिश करते हैं। और वहाँ पे एक टाटा फुटबॉल एकेडमी ऐसा एक मंच है जहाँ पे प्लेयर्स को तैयार किया जाता है, सिर्फ आपको खेलना है और खेलने के ऊपर फोकस करना है। और स्टडीज़ भी होते हैं, बट टीचर्स आते थे वहाँ पे हमारे टाइम में और ट्यूशन देते थे, उसी से हम लोगों ने फिर पढ़ाई किया। बट जो फोकस होता था, जो फैसिलिटीज़ था वहाँ पे, मतलब मुझे नहीं लगता उस टाइम में पूरे इंडिया में कहीं पे भी होगा। और वो वैसे भी अभी भी और तब पहले भी नंबर वन एकेडमी है और रह गई।
राइट।
तो वहाँ पे जो फैसिलिटीज़ मिलता था, सिर्फ वहाँ पे फुटबॉल के बारे में सोचना है और किसी के बारे में सोचना नहीं है। एक तरह से वहाँ जो एक माहौल था, आप अगर वहाँ पे सर्वाइव करेंगे तो वहाँ कुछ ना कुछ ज़िंदगी में आपको अचीव कर पाएंगे वहाँ पे। और फैसिलिटीज़ जो प्रैक्टिस का था, सुबह और शाम को जो हार्डवर्क कराते थे वो सारा क्रेडिट तो कोच को जाता है और वो जो प्लेयर तैयार करते थे बहुत अच्छे करते थे।
किसी कोच का नाम आप लेंगे, बताएँगे आप?
कोच वहाँ पे जो भी थे हमारे टाइम में, जैसे पी विजय कुमार, आज दुनिया में नहीं है पर वो बहुत हेल्पफुल थे और उनका जो बेसिक का ट्रेनिंग था, एक्चुअली हम लोग बेसिक तो पहले भी करते थे, अपने जो चाइल्डहुड कोच हैं उनका भी नाम आप ज़रूर पूछेंगे, मैं बताऊंगा।
हाँ। हाँ ज़रूर पूछूँगा, बिल्कुल।
पर वहाँ पे जो एक अलग अलग तरह के कोच थे वहाँ पे, जैसा कि आप मुझे संत जॉन्स में देखेंगे खेलते हुए, मैं उतना फाइटर या ऐसे सॉफ्ट टाइप का खेलता था, मैं भीड़ भाड़ में जाता नहीं था।
हाँ।
बट ये सारा चेंजेस मैं टीफे में जाकर हुआ और वो सारा क्रेडिट जाता है रंजन चौधरी को, जो कोच थे हमारे टीएफए में। वो ऐसे मोटिवेट करते थे कि आप किसी भी जंग में किसी एक क्या पचास आदमी को मार सकते हैं। तो वो खून मेरे अंदर में पैदा किए और बोलते थे कि जब ग्राउंड में उतरोगे तो टेस्ट आना चाहिए खून का, कि जिम में कि हम कहीं पे जा रहे हैं, वार में जा रहे हैं। तो इस तरह से मेंटली बहुत तैयार किया और वो मेंटली आज तक मैं कभी हटने नहीं दिया और ना मैं हट हटने दूंगा। इसी तरह से मैं बाकी जूनियर्स को भी बोलता हूँ कि सारा गेम मेंटली का है, फिजिकली बाद में आता है, पर अगर आप मेंटली स्ट्रांग है तो आप कुछ भी चीज़ को अचीव कर सकते हैं।
बिल्कुल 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 सुबोध, सही बात। Subodh, Tata football academy members कितने रखे जाते हैं?
मेंबर्स, प्लेयर मेंबर्स, प्लेयर्स दो कैटेगरी का होता है, एक जूनियर एक सीनियर, और अठारह का भी होता है, बीस का भी होता है।
हाँ, प्लेयर मेंबर्स
तो जब तो हर एक दो साल में पास आउट होते जाते तो जूनियर जूनियर से सीनियर होता है, सीनियर पास आउट होते हैं फिर जूनियर आते हैं, तो इस तरह से चलता है।
सीनियर में आ जाए।
बट ट्रायल बहुत टफ था एक्चुअली। हमारे टाइम में जब करीब हज़ार बारह सौ लड़के आए तो उसमें से सिर्फ ग्यारह प्लेयर्स का सिलेक्शन हुआ था। उसमें से ग्यारह में अगर मैं हूँ तो मैं उस टाइम मैंने मैंने जो तैयारी किया था वो मैं अपने आप को बेस्ट तैयार करके गया था वहाँ पे ट्रायल्स के लिए।
नहीं नहीं बिल्कुल, उस समय मैंने आपका फॉर्म देखा था, वो आप डिज़र्व डिज़र्व करते थे टाटा फुटबॉल एकेडमी के लिए। वहाँ से पास आउट करने के बाद आप कहाँ गए?
वहाँ से पास आउट होने के बाद मैं एक जो एक भारत में प्रसिद्ध फुटबॉल क्लब है वो ईस्ट बंगाल जो कलकत्ता में है, वहाँ मैं साइन किया था और बहुत प्राउड फील हुआ वहाँ पे जाके, और जो मुझे वो एक माहौल मिला, एक नाम मिला वहाँ पे जाके और बंगाल में वो बहुत अच्छा महसूस हुआ।
अच्छा। आ, कितने सालों तक आपने खेला है ईस्ट बंगाल?
मैं पाँच साल, पाँच and five and half years खेला वहाँ पे और मैं पूरा अपना कॉन्ट्रैक्ट को कंप्लीट किया हूँ। और वहाँ पे जो रिस्पेक्ट है फुटबॉलर्स का वो मुझे लगता है पूरे इंडिया में कहीं भी नहीं है। और मैं इस जो पॉपुलरेशन का बात कर रहा हूँ तो वो यूरोपियन जो प्लेयर्स को रिस्पेक्ट करते हैं उस तरह से वहाँ भी रिस्पेक्ट करते हैं प्लेयर्स को।
और इसीलिए आज कलकत्ता का फुटबॉल है इस लेवल पे कि मतलब अच्छा लेवल अच्छे लेवल पे है वो। सुबोध उधर जैसे टीएफए हुआ या ईस्ट बंगाल हुआ वहाँ का प्रैक्टिस शेड्यूल कैसा रहता?
देखिए टाटा फुटबॉल एकेडमी का तो प्रैक्टिस शेड्यूल है वहाँ पे बहुत ही मतलब टफ था, बट टफ इसलिए था कि आपको कुछ करना नहीं है पूरा दिन, प्रैक्टिस करना है, ब्रेकफास्ट करना है, रेस्ट करना है, लंच करना है, फिर रेस्ट करना है, फिर प्रैक्टिस करना है। तो उसमें आप बहुत अच्छा से वहाँ पे हार्ड वर्क भी करते थे हम लोग उस तरह से बॉडी। तो यही मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसके बाद रेस्ट मस्ट है, तो आपका बॉडी वो तैयार होगा, स्ट्रांग होगा, वो प्रोसेस है। हम क्या करते हैं यहाँ के लोग प्लेयर्स प्रैक्टिस किए, थोड़ा घूमने चले गए, थोड़ा सा यहाँ डिले कर दिए, वहाँ आधे घंटे खड़े हो गए, तो इससे क्या बॉडी हरासमेंट होता है और जो पावर और जो प्रॉफिट बेनिफिट होता है प्रैक्टिस का वो नहीं मिल पाता है।
हाँ, इन सभी चीज़ों पे थोड़ा ध्यान देना होगा। सुबोध मैं खुले तौर पर अगर आपसे कहूँ कि रांची के अभी किस प्लेयर में आप दूसरा सुबोध देखते हैं?
अब किस प्लेयर में तो नहीं देखूंगा, लेकिन है रांची में फुटबॉल और उनको बस थोड़ा मतलब कोचेज जो हाई अब जो खेल रहे हैं यहाँ पे, ऐसा नहीं कि जो सिखाते हैं वो कम है, बट मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा और टेक्निकली और मेंटली थोड़ा सा पॉलिश करना चाहिए और वो चीज़ यहाँ पे कम है। क्योंकि आप बाहर लेवल में जाएंगे तो वो जो जो सेंस होता है फुटबॉल का, वो सेंस को वो सेंस किससे ले सकते हैं? या तो आप कोई सीनियर से जो अच्छे लेवल में खेले उनसे ले सकते हैं, या जैसे हम हैं या और भी मेरे साथी प्लेयर्स हैं जो कि लेवल पे खेले हैं कुछ, तो वो सेंस खेल उनसे बात करके और उनका ट्रेनिंग और थोड़ा करना पड़ेगा उस तरह से बातचीत। और जैसे अभी सीनियर्स प्लेयर्स की क्यों होते हैं, जैसे आप लोग थे तो आप लोगों को देख के हम लोग की अरे वो टीम अच्छा खेलता है, मुझे भी अच्छा खेलना है, तो उन्हें सीखना चाहिए। मैं कुछ कुछ बच्चों को देखता हूँ यहाँ पे कि वो सिर्फ मारने के लिए खेलते हैं फुटबॉल, जाके टैकल भी करना है but hundred and ten percent sure होना है तो टैकल के लिए जाना है। बॉल जीत रहा है तो बहुत अच्छा बात है, नहीं तो थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, सीखने का कोशिश करना चाहिए आगे ऊंचा लेवल फुटबॉल खेलने के लिए।
खेलने के लिए। सुबोध आपने बताया नहीं, लेकिन आपने इतना आ, बहुत सारे आ, आपको आइडल मानकर चल रहे हैं बच्चे यहाँ रांची के लड़के। कोई एक प्लेयर तो आपकी नज़र में ज़रूर होगा कि जो लगता होगा कि शायद ये मेरी तरह आ सके, कोई एक प्लेयर तो ज़रूर होगा।
नहीं देखिए, अभी जैसे मेरे जैसा आने के लिए हम उस जूनियर को पकड़ेंगे, क्योंकि अगर किसी का एज अगर 22 और 24 हो गया तो वो हम जो करके आए वो वहाँ जाना ना टाटा फुटबॉल एकेडमी में जा सकता है या प्रोफेशनल क्लब भी अभी टफ है 24 एज में जाना, तो जूनियर से शुरू करना पड़ेगा। तो मैं जूनियर फुटबॉलर्स में यहाँ कम देखता हूँ, अभी मैं बोल नहीं सकता, बट मेरा एक भाई है, मैं उसको कोशिश कर रहा हूँ, आप देखेंगे कुछ दिन में हो सकता है वो कुछ आगे करे।
तो मैं जूनियर्स को सपोर्ट करूँगा और मैं जूनियर के साथ काम करना चाहूँगा, क्योंकि सीनियर्स वो जो हैं वो सीखे हैं और वो थोड़ा सा उनको एक होता है कि थोड़ा सा नॉर्मल और नम्रता होता है, उनके साथ थोड़ा बिहेव सीनियरों के साथ आके थोड़ा मिलना जुलना पड़ेगा। क्योंकि मगर मुझे सीखना है तो मैं आपके पास जाऊंगा, या मुझे कुछ एडवाइस चाहिए मैं बड़े भाई के पास जाऊंगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऑलवेज़ welcome रहेगा जो जूनियर्स हैं, कभी भी कुछ भी टिप या बातचीत करना हो या मेंटली कुछ बात करना हो या कैसे तैयारी करना है अपने आप को, तो हम लोग हमेशा, हम नहीं बाकी जितने जितने भी सीनियर सब रेडी रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, दिल से आमंत्रण दिया है SUBODH Kumar Mahto ने। अगर आपके घर में बच्चे हैं, उनको इंटरेस्ट है फुटबॉल में, तो आप ज़रूर भेजें सुबोध के पास। आ, बहुत अच्छी बात कही इन्होंने कि अगर सीखना है तो हमें जाना होगा, क्योंकि ये भी सच है कि इन्होंने अपने सीनियर को देख के सीखा, मैंने भी अपने सीनियर्स को देख के सीखा था, और रिस्पेक्ट बिल्कुल ज़रूरी है। आ, एक चीज़ जानना चाहूँगा सुबोध आपसे, आपके साथी खिलाड़ी आप दीपक को मिस करते हैं क्या?
ज़रूर मिस करते हैं, वो हमारा कॉम्बिनेशन मतलब वो आ, बता नहीं सकते कि मतलब बिन देखे ही हम दोनों पास कर सकते हैं अभी भी।
बिल्कुल बिल्कुल। और पूरी रांची इस चीज़ को जानती है कि सुबोध और दीपक ये एक ज़बरदस्त जोड़ी थी एक समय। आ, आज भी अगर आप साथ में खेलते हो तो आज भी वही नज़र आता है, बिल्कुल आ, कोई अंतर नज़र नहीं आता अगर साथ में होते हैं तो।
वही नज़र आता
अच्छा सुबोध, एक चीज़ जानना चाहूँगा, पहले भी मैंने ये क्वेश्चन आपसे किया था कि जब अगेंस्ट में खेलते हैं तो महसूस कैसा होता है अंदर से?
ये अभी देखिए, क्योंकि आ, पहले जब सोचते थे कि कैसे अगेंस्ट में खेलेंगे, पहला एक टाइम होता है कि आप फर्स्ट टाइम थोड़ा सा मतलब डिफ़िकल्ट होता है खेलने के लिए, मतलब जो इमोशन एक के साथ जोड़ा है बहुत बचपन से और थोड़ा डिफ़िकल्ट था मेरे लिए, लेकिन एक मैं लास्ट मैच एक कवाली में खेला था, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रहा था खेलने के लिए।
हाँ। शायद मैं भी वहाँ था।
हाँ, तो मैं एक मैच में खेला था, वो जो हमारा ऑल इंडिया एक इंटर रेलवे का मैच होता है, तो वो मैच को मैं याद किया, अरे इससे पहले तो मैं उसके अगेंस्ट में खेला हूँ, तो फिर मुझे आया कि नहीं मुझे खेलना चाहिए और अच्छा करके दिखाना है, तो एक कंपटीशन बढ़ता है कि हाँ ज़बरदस्त मैच हुआ था, बल्कि उनकी टीम बहुत सुपीरियर थी, आप देखे होंगे, बट टीम में तो एक होता है कि मोटिवेट मिलता है, चलो कि वो भी खेल रहा है तो हम भी अच्छा करके दिखाएंगे, तो एक कंपटीशन रहता है और एक हेल्दी कंपटीशन रहता है।
और ज़बरदस्त मैच हुई थी वहाँ। हाँ। और देखने वाले दर्शकों के बीच भी एक बहुत अच्छा माहौल होता है कि जब सुबोध और दीपक एक साथ खेलते थे, आज दोनों अगेंस्ट में खेल रहे हैं तो देखा जाएगा कौन जीतेगा, एक बहुत अच्छा माहौल होता है। सुबोध, सुबोध मैं जानना चाहूँगा कि आपने इतना अच्छा मुकाम हासिल किया, ईश्वर की कृपा है, कृपा रही, माता पिता के आशीर्वाद रही, घर वालों को छोड़कर अगर मैं आपसे कहूँ कि कौन ऐसे शख्स रहे जिन्होंने आपको सबसे ज़्यादा प्रोत्साहित किया या सपोर्ट किया फुटबॉल में?
प्रोत्साहित तो ऐसा मतलब देखिए सभी को देख के हुआ है, और प्रोत्साहित मैं सच बोलूँ तो मतलब खुद से प्रोत्साहित हूँ कि मुझे ज़िंदगी में यही करना था स्पोर्ट्स में, क्योंकि मेरे पास कुछ ऑप्शन नहीं था। जो मैं मैं मतलब एक मेरा एम था कि ये करना है तो करना है और ये छोटे से अपने आप ही नॉलेज आ गया। ऐसा नहीं मुझे कि किसी ने बोला है कि तुम खेलो, इसे करियर बनेगा, कुछ नहीं। जैसे कि आपने मैंने बताया कि मैं क्रिकेट खेलता था और क्रिकेट में मैं दो साल डिस्ट्रिक्ट अंडर सिक्सटीन खेला हूँ, सेल के लिए तीन साल ऑफिशियली टीम में खेला हूँ और एक साल चैम्पियन भी हुआ हूँ क्रिकेट में और एक साल रनअप भी हुआ और अंडर सेवनटीन स्टेट कैंप भी किया हूँ मैं क्रिकेट में। तो मुझे पुराने प्लेयर्स भी जानते क्रिकेट के और उनको मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, सीनियर्स भी बहुत अच्छे से मुझे मानते हैं, जूनियर छोटा भाई जैसा। तो प्रोत्साहित मैं क्रिकेट को लेके बोल सकता हूँ कि मैं प्रोत्साहित था, बट फुटबॉल को लेके मैं उतना प्रोत्साहित नहीं।
क्योंकि बहुत सारे लोग हैं।
हाँ <laughs> तो वो एक मुझे याद है कुछ कुछ मैचेस देखता था तो मैं एक इंडिया हार गया था वर्ल्ड कप में तो मैं रात भर सो नहीं पाया था। तो उस टाइम से क्रिकेट के लिए जुनून था तो सीखता था बस। और मैं सारा किट जो मेरे चाचा सब थे, जो हिनू में रहते थे, वो सब सारा किट भी खरीद के दिए थे और मैं प्रोफेशनली तौर पे क्रिकेट खेल रहा था।
खेल खेल रहा। ये तो किस्मत की बात हुई कि आप क्रिकेट खेलते थे कि फुटबॉल में चले आए। सुबोध, मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा आपसे, जो मैं सभी से पूछता हूँ, जिनसे भी मुलाकात करता हूँ उनसे पूछता हूँ, और आपसे पूछना भी मैं मुनासिब समझता हूँ इस चीज़ को। रांची फुटबॉल को आप कहाँ देखते हैं अभी?
मैं रांची फुटबॉल को कम से कम पचास साल अभी पीछे देख रहा हूँ, जिस हिसाब से आप लोगों ने शुरुआत किया था और हम लोगों ने उसे एक स्टेज बनाया था और हम लोगों के नीचे अभी मैं नहीं देखता कि कोई फुटबॉलर्स है यहाँ पे। कुछ खास खिलाड़ी जो थोड़े छोड़े जो मेकॉन में हैं और मैं और मैं थोड़ा बहुत हुलुंडू का टीम को लूँगा और एक कांके की टीम जो है और बाकी जो टीमें हैं, मैं ये एक अफसोस की बात है क्योंकि आज के टाइम में अब आप जब खेलते थे और हम जब खेलते थे क्या कंपटीशन था रांची के प्लेयर्स में, और आप सिर्फ अगर यहाँ पे टीम देखेंगे तो सिर्फ नॉर्मली तीन ही टीम जो खेल रही है, बाकी सारे बाहर के प्लेयर्स हैं।
खेल रहे सुबोध, यहाँ बड़े बड़े टूर्नामेंट हो रहे हैं, फिर ऐसे आ, मतलब आ, पीछे होने का कारण क्या है?
पीछे होने का कारण ये टूर्नामेंट्स का जो आयोजन करता है उनका गलती नहीं है, ये हमारा गलती है। हम रांची वासी और जो हम जो है जो एक जूनियर लेवल्स के जो प्लेयर्स हैं उनका भी गलती है, क्योंकि वो उस लेवल से मेहनत नहीं कर रहे, बनना नहीं चाह रहे हैं। हम हम बने आज प्लेयर क्योंकि मैं देखा हूँ आप लोगों को खेलते हुए और हमारे जो गांव के जो टीम थी उनको देख के मुझे प्रोत्साहन मिला खेलने के लिए।
फुटबॉल। तो वो मुझे खेलना उस लेवल में कैसे है, उसके लिए सीखना पड़ेगा। कहीं तो कहीं कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा लाइफ में अगर कुछ अचीव करना। आप घर बैठे कुछ अचीव नहीं कर सकते हैं।
नहीं कर सकते हैं।
तो आपको ग्राउंड जाना पड़ेगा और कहाँ पे जाना पड़ेगा जहाँ अच्छा ट्रेनिंग हो रहा है। तभी यहाँ पे हम कॉम्पिटिटिव फुटबॉल रांची के खिलाड़ियों में देख सकते हैं।
सकते और सच बात कही है सुबोध ने कि रांची में बड़े बड़े टूर्नामेंट ज़रूर हो रहे हैं। कुछ एक टीमों को देखकर और कुछ एक टीमों के खिलाड़ियों को ही सिर्फ़ रांची में देखा जा सकता है, बाकी बाहर से चले आ रहे हैं। तो बाहर से जो प्लेयर आ रहे हैं, सुबोध, आप उस किस नज़र से देखते हैं उसको?
देखिए, बाहर से तो ये अब एक ऐसा एक जगह बन गया है कि अब कोई टीम हारना नहीं चाहता है और कोई अगर आप यहाँ के टीम का कंपटीशन के हिसाब से लेंगे प्लेयर्स तो वो फिट नहीं बैठते हैं।
हाँ।
और अगर मैं प्लेयर्स के हिसाब से देखूँ, जो हमारे रांची के फ्यूचर्स या झारखंड के जो भी फ्यूचर्स हैं, उनके हिसाब से देखूँ तो ये गलत है। क्योंकि अगर हम रांची के प्लेयर्स को आज हम प्लेयर बने हैं क्योंकि मुझे जूनियर लेवल में खेलने का मौका मिला है।
मौका मिला
जो लीग के पहले एक रांची में प्रीमियर लीग होता था रांची कॉलेज में, वो सब एक हमारा एक परफॉर्मेंस का हिस्सा था और हम कहीं ना कहीं जितने मैचेस खेले थे उस टाइम में उतने मैचेस बच्चों को नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल रहा।
तो मैं चाहता हूँ, मैं पर्सनली ये सभी आयोजनकर्ता से मैं मतलब ये मेरा आवेदन रहेगा कि थोड़ा इसे अवॉइड करना चाहिए, कुछ लिमिटेशन रखना चाहिए कि आप ऐसे नहीं कि पूरा ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स डाल दो।
रखना चाहिए है।
अब जो रांची के टीम है वो ऐसी उतना आपको समझ ही आ रहा है कि मतलब टेक्निकली उतना स्ट्रांग नहीं तो वो थोड़ा डिमोरलाइज भी हो जाते देख के, तो थोड़ा इसको चेंज करना चाहिए।
हम्म। मतलब कहा जा सकता है कि रांची में जो बड़े टूर्नामेंट्स हो रहे हैं तो यहाँ के खिलाड़ी पीछे जो पीछे हो जा रहे हैं तो ये टूर्नामेंट भी एक कारण हो सकता है।
हाँ हाँ एकदम मान सकते हैं क्योंकि देखिए आप जो टूर्नामेंट बड़े हो रहे हैं लेकिन प्लेयर्स पीछे के पीछे होते जा रहे हैं, बाहर लड़के आ रहे हैं, क्योंकि वो जब तक आप खेलेंगे नहीं आपको कॉन्फिडेंस जो गेम, देखिए प्लेयर कोई बड़ा और छोटा नहीं होता है, जो प्लेयर खेलता है और जो बड़ा प्लेयर आया है या खेला है स्टेट, क्योंकि उसका कॉन्फिडेंस खेल खेल के हाई हुआ है।
ऐसा मैं मान सकता हूँ? पीछे चले जा रहे हैं क्योंकि बाहर के लड़के चले आ रहे हैं।
टेक्निक, हाँ टेक्निकली सभी सेम टेक्निक होता है, लेकिन मैच का जो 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 एक एक्सपीरियंस होता है वो खेल के ही होता है।
मैच मैच्योरिटी थोड़ा बढ़ गई है। खेल के ही होता है।
तो ये खेलने से ही वो प्लेयर को हम बड़ा बना सकते हैं, नहीं कि आप बेंच में बैठा के या बाहर पब्लिक बना के उसको हम प्लेयर बड़ा नहीं बना सकते कभी।
नहीं बना सकते हैं। और बिल्कुल वैसे आ, सीधे कहा जाए कि आ, रखी हुई औज़ार में जंक लग जाती है बिल्कुल उस तरह हो जाता है। सुबह एक चीज़ जानना चाहूँगा कि यहाँ जैसे अंडर फोर्टीन हुए आ, या अंडर सिक्सटीन ऐसे टूर्नामेंट तो बिल्कुल नहीं होते हैं यहाँ। तो ऐसे अगर आयोजन यहाँ किए जाएँ तो उनसे क्या बेनिफिट हो सकता है प्लेयर्स को जूनियर बच्चों को?
बेनिफिट यही होगा कि हम किस लेवल में है या हमें मैचेस का एक्सपीरियंस में पोजीशन का पता चलेगा। खेलने से देखिए मैच जितना खेलेगा हम किस पोजीशन में हैं, या मेरा बॉडी लैंग्वेज क्या है ड्यूरिंग अटैक और ड्यूरिंग डिफेंस तो और डिफेंस के टाइम हमारा टीम का शेप क्या है। बहुत सारे सिचुएशन ऐसे ऐसे आते हैं कि अभी तक मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई एक टीम शेप मेंटेन करता है। तो ये सब बहुत सीखने का ज़रूरत है। अभी मैं बोल नहीं सकता पर बहुत मतलब टेक्निकली बहुत स्ट्रांग होना पड़ेगा। सिर्फ अकेला एक प्लेयर नहीं, पूरे टीम को, क्योंकि जो मैं सीखा हूँ, जो मुझे बताया, अगर कोई टीम गोल खाती है, आपने आप कभी भी नोटिस कीजिएगा, जब उसका जो सेप होता है, डिफेंसिव सेप या कुछ मिस्टेक होता है तभी गोल होता है। अदरवाइज अगर प्रॉपर डिफेंस किया जाए तो अगर इतना आसान होता गोल मारना तो फिर नब्बे मिनट में नब्बे गोल तो होता।
नहीं नहीं वो वो बिल्कुल बिल्कुल सच बात है। पोजीशन परफेक्ट अगर हो तो वाकई दिक्कत है। आ, तो आयोजक आयोजक भाइयों से मैं मैं भी गुजारिश करूंगा कि आप ऐसे टूर्नामेंट्स पे ध्यान दें जिसमें छोटे बच्चे छोटे बच्चों को प्लेटफॉर्म मिल सके। आपके टूर्नामेंट वैसे ही रहेंगे लेकिन कुछ बच्चों के लिए उधार हो जाएगा। सुबोध, आपने बहुत कुछ खेला, आ, बहुत जगह पे गए, बहुत से लोगों से मिला, एक एक्सपीरियंस गेन हुआ आपको। आ, कुछ एक मैच का मैच का ऐसे एक्सपीरियंस जिसे आप जीवन भर नहीं भूल सकते, कुछ एक बहुत अच्छे लम्हे या कुछ बुरे लम्हे आप शायद हमारे साथ शेयर करें, हमारे आपके फैंस जो बैठे हैं और हमारे सब्सक्राइबर्स जितने हैं उन सबों के साथ शेयर करें कुछ खट्टी मीठी यादें।
इस देखिए, ये तो खट्टी मीठी इतने सारे यादें हैं कि एक को बयान नहीं किया जा सकता, लेकिन मैं पर्सनली एक अभी तक जो मेरे साथ इंसिडेंट हुआ है वो ओलंपिक क्वालिफाई का मैच था म्यांमार में, और एक दूसरे के साथ हम क्लैश हुए थे और वहीं पे बेहोश हो गए थे हम। तो ग्राउंड में पड़े हुए थे तो कुछ होश नहीं था। तो फिर जब फिजियो आए तो वो वो डाले आइस तो होश आया। तो फिर मुझे अब भी याद है, वो सिर्फ पूछे कि ठीक है, मैंने बोला मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, लाइक मेरे सामने सिर्फ अंधेरा दिखाई दे रहा था जब मैंने आँख खोला तो। मैंने थम्स अप किया क्योंकि मुझे खेलना था, इतने बड़े मंच पे जाके मैं बैठना नहीं चाहता था। और मुझे पूछा पहला सवाल कि फैमिली में कौन-कौन है, क्योंकि मेरा, मैं अभी मतलब थोड़ा इमोशनल हो रहा हूँ, मेरा यादाश्त कुछ टाइम के लिए चला गया था। तो तो फिर वही आ, बाद में मुझे फिर से मैं मैदान पे गया मैं, और जाने के बाद मैं कुछ देर खेला हूँ। और जो पहले जो चोट लगने के पहले मुझे क्या, मेरा टीम क्या स्थिति में है, क्या चल रहा है मैच, मतलब पास्ट का कुछ भी मुझे पता नहीं था, बस मैं खेल रहा हूँ, खेल रहा हूँ। और क्योंकि कोच इस साइड में बैठे हुए थे, मैं उधर था, तो फॉरेन कोच थे इंग्लैंड के, और पूछते थे सुबोध आर यू ओके? मुझे ये सुनाई देता तो मैं सिर्फ थम्स अप करता था, यस I am okay. और वो मुझे खेलते दे रहे थे, खेलते दे रहे, बट मुझे जब एक टाइम पे महसूस हुआ कि मैं कहीं ना कहीं मतलब मेरा माइंड काम नहीं कर रहा है, तो एक बॉल में लेके जा रहा था, बहुत स्पीड में लेके जा रहा था और टर्न किया अपने गोल तरफ में, ऑलमोस्ट वो गोल का मूवमेंट बना चुका था मैं, और टर्न किया रॉन्ग साइड में और मैं उनके प्लेयर को पास किया। तब कहीं ना कहीं कोच को समझ में आया कि ये थोड़ा ठीक नहीं है, फिर वो मुझे, उसने मुझे चेंज किया।
कुछ एक कठिनाई के दौर होते हैं, बहुत तकलीफ़ दे जाते हैं और यादों में हमेशा बने रहते हैं। थोड़े भावुक हुए सुबोध अपनी पुरानी यादों को हमारे साथ साझा करते हुए। बहुत कुछ सहा है इस लड़के ने आ, और आज इस मुकाम पर है। अच्छा लगता है, खुशी होती है देखकर। आ, तो सुबोध, अब मैं जानना चाहूँगा आपके घर परिवार में कौन कौन है?
सब है हमारा घर परिवार में, जो कि देख रहे हैं एक शादी का माहौल है अभी भी, और हम लोग एक साथ रहते हैं और बहुत सुख दुख में एक दूसरे का साथ देते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं, जब मुसीबत होता है एक साथ होते हैं, तो यही एक फैमिली है।
यही एक परिवार है सुबोध, सच। और इसी परिवार में एक आ, प्यार होता है, स्नेह होता है, आ, सच बात है। आ, सुबोध से बहुत सारी बातें करनी है, पर हमारे साथ आ, समय की थोड़ी आ, कमी होती है हमारे पास समय की, इसलिए मैं और सुबोध भी काफ़ी बिज़ी हैं अभी फ़िलहाल, भाई की शादी है, बहुत कुछ देख रेख करना है, बड़े भाई का फ़र्ज़ अदा करना है इनको। सुबोध, मैं चाहूँगा कि आप हमारे जितने भी दर्शक हैं और जितने भी नए खिलाड़ी हैं जो अभी मैदान में कदम रख रहे हैं, जो कुछ दिनों से खेलना शुरू किए हैं, जो आपके फैंस हैं, तो आप उन लोगों के लिए कुछ थोड़ा सा टिप्स दें, उनके उन्हें कुछ बताएं आगे आने के लिए।
देखिए, मैं जो प्लेयर्स हैं उनके लिए मैं बोलना चाहूँगा कि जैसे कि एक जिस दिन जिद आ जाएगा आपके अंदर, तो वो जिद, वो आपको वो एक जिद आता है, वो एक नोक आता है अपने आप में, या माइंड में हो या कहीं भी, उस नोक को आपको पहचानना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और मुझे भी उस एक टाइम में आया है और उसके बाद मैं कभी भी पीछे पलट के देखा नहीं हूँ। और मैं कठिनाई की बात करूँ तो बहुत कुछ हुआ है। मैं घर में बैठ के गांव में, जिस गांव में बैठ के नीचे चना बेचा हूँ, ये सारे बहुत छोटे छोटे काम किए। मैं सारा चीज़ मैं करके बैठा हूँ, मतलब कि फादर के साथ जितना जो फार्मिंग का काम होता है, इट जो भी काम है सब कुछ आता है, तो वो सब काम भी करना है, फादर का भी हेल्प करना है, और थोड़ा सा आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा प्लेयर्स बनने के लिए। वो जो जो लाइमलाइट का जो चीज़ है, जैसे कि आप घूमना फिरना थोड़ा बंद करना पड़ेगा, आपको फोकस होना पड़ेगा फुटबॉल के ऊपर में। ये बिजी लाइफ में है कि थोड़ा बाहर जाना है, ये जाना है, थोड़ा सा वहाँ घूम के आए, नहीं, ये आपको एक, अगर आप ये कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप पीछे की ओर जा रहे हैं।
ठीक है जाना है, बट पहला प्रेफरेंस आपका बॉडी होना चाहिए। अगर आपको प्लेयर बनना है तो बॉडी आपका मेंटेन कैसे रहेगा, बॉडी आपका कभी लाइक दिन भर घूमे घूमे घूमे, कल हम मुझे प्रैक्टिस जाना है, तो वो प्रैक्टिस में आपका बॉडी वो हंड्रेड परसेंट देगा नहीं। सपोज हम कल मैच खेल रहे तो आज हम रेस्ट क्यों करते हैं, तो सेम प्रैक्टिस में भी वही यूजुअली करना है और थोड़ा हार्डवर्क करना है, मेंटली स्ट्रांग रहना है, हार्डवर्क सही चीज़ में करना है।
बिल्कुल सही बात।
ऐसे नहीं कि बस दौड़ते जा रहे हैं दौड़ते, कुछ पता नहीं है या कुछ जान नहीं रहे। बहुत सारे प्लेयर्स हैं, थोड़ा सा टेक्निकली के ऊपर में काम करना है। और मैं दर्शकों से यही कहना चाहूँगा कि आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि ये जो राज स्टूडियो हैं और आप लोग को जो देखने का मौका मिल रहा है, ये आपका सब आशीर्वाद के वजह से सब फैंस जो चाह रहे हैं कि देखिए कौन कौन प्लेयर्स हैं और कौन क्या है, ये क्रिकेट नहीं है, ये फुटबॉल है। और मैं ये राज स्टूडियो को सबसे पहले बधाई देना चाहूँगा, क्योंकि ये जो प्लेयर्स के लिए आप लोग जो कर रहे हैं, आज मुझे शायद जानते होंगे, कुछ और प्लेयर्स को जानते होंगे, लेकिन जो बाकी जो रांची में जो प्लेयर्स है, कुछ स्टेट संतोष ट्रॉफी खेले हुए, उनके साथ जो आप चैट कर रहे हैं यूट्यूब में आ लेकर आ रहे हैं उनको राज स्टूडियो के थ्रू में, तो वो एक मोटिवेशन होना चाहिए जूनियर्स के लिए भी कि क्यों मुझे यहाँ पे आके एक मंच मिलेगा, मैं भी यहाँ पे बोल सकता हूँ।
बिल्कुल सुबोध से।
तो ये ये मेरा भी टारगेट होता था कि मुझे ये मारना है गोल और मेरा नाम पेपर में आना है, पेपर में आना है, फ़ोटो छपना है। तो ये छोटे छोटे ड्रीम्स आपको लाना पड़ेगा। ये राज स्टूडियो एक प्रोत्साहन कर सकता है खिलाड़ियों को। तो ये भी एक बहुत अच्छा आपका जो ये जो शुरुआत की है, बहुत अच्छा शुरुआत है।
जैसा आपने कहा कि आप क्रिकेट भी खेलते थे तो हम हम या और दर्शक भी जानना चाहेंगे कि क्रिकेट भी आपने कहाँ तक खेला, किन के साथ खेला और कहाँ कहाँ खेला?
आ, क्रिकेट में डिस्ट्रिक्ट दो साल तक खेला हूँ और एक बार रनरअप हुए और एक बार चैम्पियन हुए हैं, और दोनों ही साल मेरा योगदान बहुत अच्छा था। और पहले साल में मेरे कैप्टन थे सूरज भान सिंह और दूसरे साल जो एसपी गौतम जो रणजी ट्रॉफी खेले वो थे।
अच्छा।
तो मैं क्रिकेट भी खेला हूँ और स्टेट कैंप भी किया हूँ और कुछ एक मैच में माही भाई भैया के साथ भी खेला हूँ दो।
माही मतलब आप महेंद्र सिंह धोनी जो भारतीय भूतपूर्व भारतीय कप्तान थे उनके बारे में बोल।
हाँ हाँ, वो माही भैया के साथ में खेला हूँ दो मैचेस क्रिकेट का, लेकिन फुटबॉल का मैं कम से कम एक महीना उनके साथ खेला हूँ फुटबॉल।
अच्छा।
जब हम जेबी स्कूल में जाते थे तो वो भी आते थे प्रैक्टिस करने के लिए, जस्ट फिटनेस के लिए। और उनके साथ सारे जो बैचमेट थे उनके, शब्बीर हुसैन हो गए, अरुण विद्यार्थी हो गए या पन्ना भैया हो गए, शाहिद हुसैन, ये सारे प्लेयर्स आते थे। वसीम जो मेरे कोच होते थे क्रिकेट के, उज़ैर, तो वो सब आते थे।
तो एक्चुअली मैं फुटबॉल ऑलमोस्ट छोड़ ही चुका था, क्योंकि एक साल पहले मैं जब सेंट जॉन्स में ट्रेनिंग करने गया था तो जोसेफ सर मुझे चांस नहीं देते थे खेलने के लिए। <laughs> तो फिर मैं सोचा कि नहीं, अब मुझे फाइनली क्रिकेट ही खेलना है। तो फिर वहाँ से मुझे अगर क्रिकेट फुटबॉल का फिर वापस एक जुनून आया तो फिर वो जेवियर स्कूल से ही आया।
अच्छा, क्रिकेट से जुड़ी कुछ अच्छी यादें जो मतलब बहुत ही आपको रोमांचित कर देता हो आपके मन को, ऐसा कुछ?
रोमांचित तो ऐसा थे हम खुद ही अपने आप में ना, एक अपने आप को जो इतना तेज़ तरार थे हम फील्डिंग में, सारे जो मेरे मेट्स हैं, टीममेट्स, वो खुद जानते हैं। पर रोमांचित एक वही मैं बोलूँगा, एक मैच था डिस्ट्रिक्ट का धनबाद के साथ सेमीफाइनल, जो कि अभी भी सभी दोस्तों को याद होगा। बॉलर का नाम था श्री सुप्रतिम श्रीनिवासन, अभी यूएस में है वो। वो बॉलिंग कर रहा था और तीन बॉल पे, एक्चुअली चार बॉल हुआ था, पर वो तीन बॉल पे चौबीस रन खा चुका था, इंक्लूडिंग विथ नो बॉल। तो स्क्वायर लेग पे, डीप स्क्वायर लेग पे वो सिक्स मारते जा रहा था, कभी चार छः ऐसे। तो मैं जस्ट कैप्टन को बोला, जो कि सूरज बाँध थे, मैं बोला कि थोड़ा इधर हट जाऊँ खुद से, तो बोला हाँ हो जाऊँ। फिर मैं वो तो बोला, बट मैं जब मारने का टाइम है ना, थोड़ा साइड में, मतलब क्योंकि पीछे था तो बैट्समैन को डिस्टर्ब भी नहीं होगा, तो मैं थोड़ा दूसरे तरफ मूव कर गया, क्योंकि बॉल उधर ही से बार बार जा रहा था। तो और मैं देखा कि वहाँ पे ना चट्टान था पूरा, धनबाद में मैच था, तो बारिश की वजह से किसी कारण से पिच ख़राब हो गया, तो फिर हमें ख़राब ग्राउंड में लेके, मतलब ख़राब तो था ही पिच, मैट पे खिलाया गया। तो सामने चट्टान था काला काला, और वहीं पे ठीक वो नेक्स्ट बॉल पे भी पुल मारा, बट वो बॉल मेरे आगे गिरा तो मैं वो चट्टान में ही कूद के सारा वो कैच पकड़ लिया, और वो कैच ही मैच हम लोग जीत गए, क्योंकि वही एक बैट्समैन जो स्टेट खेल रहा था और बहुत अच्छा बैटिंग कर रहा था। तो आप देख सकते हैं कि ये जो निशान जो हाथ में है वो आज भी निशान है वो कैच का, और वो कैच मैच जीता है। और मैं कैच पकड़ने के बाद मैं सीधा हॉस्पिटल गया हूँ, और वो फिर से ट्रीटमेंट करके फिर आके बॉल किया हूँ और विकेट भी लिया हूँ, और वो मैच जीते हम लोग फाइनली बीस रन या कुछ बारह रन से।
मतलब आप जैसे महेंद्र सिंह धोनी हुए या जो भी झारखंड के स्टार, आप रणजी ट्रॉफी नहीं खेल पाए, इसका मलाल है आपको?
नहीं, मलाल नहीं मुझे, क्योंकि जैसे कि अब फुटबॉल में एक लाइन मिल गया कि मुझे अगर मैं यहाँ पे जैसे टीएफए में आ गया मैं, तो वहाँ जाने के बाद मुझे पता चल गया कि मेरा कैरियर एटलीस्ट मैं ऐसा बन जाऊँ कि मैं फैमिली को चला सकता हूँ, देख सकता हूँ और अपने आप में मतलब कुछ कर सकता हूँ, लाइफ सेटल हो सकता है। तो इसलिए मैं अब मैं सोचा कि, और वो एक दौर था कि मैं क्रिकेट चुनूँ या फुटबॉल चुनूँ। जब मैं क्रिकेट वाले जो सर थे सुनील सिंह, वो बहुत खुश हुए जब मैं झारखंड चैंपियन होके आया, उन्हें पता ही नहीं था कि ये लड़का फुटबॉल भी खेलता है। तो इस तरह से बहुत सारी कहानियाँ हैं जुड़ी हुई हैं।
जो कभी नहीं भूली जा सकती। आ, सुबोध, एक चीज़ मैं और ये जानना चाहूँगा कि आपने क्रिकेट के बारे तो बताया कि आपने रणजी ट्रॉफी आप खेलते खेलते रह गए, फुटबॉल में आपकी क्या क्या उपलब्धियाँ रही?
मैं फ़ुटबॉल में उपलब्धियाँ, मैं जैसे कि जूनियर से ही खेला हूँ तो रूरल अंडर सिक्सटीन नेशनल खेला हूँ और सुब्रतो कप भी खेला हूँ। उसके बाद मैं अंडर सीनियर डिस्ट्रिक्ट 2005 में रांची के लिए खेला और उस मैच में, पहले ही मैच में मैं दो गोल किया हूँ और उस टीम में बहुत ही ख्याति प्राप्त रांची के खिलाड़ी थे और उनके साथ खेलना ही मेरे लिए उस टाइम बड़ी बात था क्योंकि मैं फुटबॉल खेलना ही चालू किया था 2004 में या तीन में मैं थोड़ा खेला हूँ, उसके बाद चार से मैं खेलना शुरू किया था। तो मेरे लिए एक बड़ी उपलब्धि थी और वो डिस्ट्रिक्ट में हम लोग रनर अप हुए। फिर उसके बाद मैं पीछे पलट के देखा नहीं 2005 में मैं अंडर 19 झारखंड टीम के लिए सिलेक्शन हुआ और मैं आ, वो धनबाद बनारस में हुआ चैम्पियन हुए झारखंड के लिए। 2006 में फिर मैं टाटा फुटबॉल एकेडमी के लिए सिलेक्शन हुआ। वहाँ से फिर मैं झारखंड के लिए भिलाई में हुआ वहाँ भी चैम्पियन हुए।
वो संतोष ट्रॉफी।
नहीं वो अंडर नाइनटीन नेशनल था वो। Under nineteen national champ B C Roy trophy जो कि मेरे साथ दीपक भी था उस साल में और चैम्पियन भी हुए। वहाँ से मुझे इंडिया टीम के लिए सिलेक्शन मिला। उसके बाद इंडिया में 2007 में अंडर 19 इंडिया खेला हूँ जो कि एक एक्सपोजर टूर जर्मनी में हुआ। फिर उसके बाद एफ सी क्वालिफायर्स ईरान में वहाँ मैं अपने टीम का टॉप स्कोरर था और मेरे गोल के बदौलत एक आज भी मुझे फ्री किक याद है वो फ्री किक बहुत ही बेहतरीन था।
नहीं नहीं, वो वो, वो ये तो मैं भी मानता हूँ क्योंकि मैंने बहुत से आपके मैचेस देखे हैं जिन्हें आपने पासा पलट दिया है फ्री किक की बदौलत ही।
तो वो मुझे बहुत ही मतलब एक मेमोरेबल गोल है इंडिया के लिए। और जो मैं सीनियर डिस्ट्रिक्ट खेला था तब भी एक फ्री किक में गोल था 2005 में तो पता नहीं वो थोड़ा मारने का आदत था तो होते गया गोल और <laughs> नहीं डेविड बेकम तो हम नहीं बोल सकते बट हाँ कोशिश करते थे कि थोड़ा कुछ किसी कैटेगरी में कुछ स्पेसिफिक स्पेसिफिक कुछ रहे अपने आप में तो वो प्रैक्टिस भी करते थे कुछ बहुत।
जस्ट लाइक डेविड बेकम।
और इंडिया खेलने के बाद फिर मैं वापस टीएफए में आया टीएफए पे पास आउट हुआ। पास आउट से पहले मैं दो बार डिस्ट्रिक्ट भी खेला जमशेदपुर के लिए, दोनों बार चैंपियन हुआ। संतोष ट्रॉफी के लिए मैं कैप्टन भी हुआ झारखंड के लिए। और जब पास आउट हुआ तो मैं, मेरे पहले शायद ही मतलब मैं पहला ऐसा लड़का था कि झारखंड का जो एक अवार्ड होता है best gentleman cadet TFA में, वो मुझे आ, मिला है टीएफए में। और मैं उस टाइम झारखंड का फ़र्स्ट लड़का हूँ जो कि मुझे बेस्ट जेंटलमैन कैडेट का अवार्ड मिला है। और मैं आ, 2009 में मैं साफ कप जो होता है जो कि बांग्लादेश में हुआ उसमें जीता हूँ। मैं ईयर बाय ईयर बता रहा हूँ 2009 में है।
नहीं नहीं, अच्छी बात।
तो 2009 में मैं साफ कप जीता और गोल्ड मेडल भी मैंने गोल भी किया, वो शायद आप आपको पता भी होगा, यूट्यूब में भी है।
हाँ।
और उसके बाद 2010 में पास आउट हुआ। 2010 पास आउट होने के बाद मैं साइन तो किया मैं ईस्ट बंगाल के लिए, लेकिन पायलन एरोज़ के लिए मैं खेला, क्योंकि वो हमारा एक ड्रीम टीम था, इंडियन टीम, जो कि फ्यूचर के लिए तैयार कर रहे थे, जो बाद में पायलन एरोज़ में सभी लड़कों को रखा गया। फिर उसके बाद साउथ एशियन गेम्स हुआ बांग्लादेश में, वहाँ हम लोग सेमीफाइनलिस्ट हुए। फिर two thousand eleven sorry two thousand ten Asian Games में खेला हूँ मैं, जो चाइना में ग्वांगझू में हुआ। आ, उसके बाद 2011 ओलंपिक क्वालिफायर जिसके बारे में ज़िक्र किया कि ऐसे कुछ इंजरीज हुआ था मुझे। आ, उसके बाद मैं कैलकाटा लीग जो ईस्ट बंगाल के लिए मैं खेला, कंटिन्यूअस पाँच बार चैम्पियन है कैलकाटा लीग के लिए, वो एक अपने आप में ही रिकॉर्ड, सेकेंड टाइम रिकॉर्ड है। फेडरेशन कप जीता हूँ ईस्ट बंगाल के लिए। और एएफसी जो लीग होता है, एशिया का जो लीग होता है, जो जैसे कि हम लीग में टॉप होते दो टीम्स, जो चैम्पियन और रनअप होते वही टीम खेलते हैं, तो मैं वो दो साल खेला हूँ और सेमीफाइनल तक पहुँचे हैं हमारे ईस्ट बंगाल जो टीम था। और ओजोन एफसी के लिए खेला हूँ, अभी हाल में ही कॉर्बेट एफसी के लिए मैं रिप्रेजेंट किया हूँ। तो इस तरह से मेरा अचीवमेंट है। अगर देखा जाए तो फिर एक झारखंड रत्न भी मिला है झारखंड के लिए, तो ये अचीवमेंट्स।
दोस्तों, पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है एक उपलब्धि हासिल करने के लिए और सुबोध जी के पास इतनी इतनी उपलब्धियां हैं कि गिनी नहीं जा सकती एक ज़िंदगी में। शायद ज़िंदगी कम पड़ जा रही है इनकी उपलब्धियों को गिनने में हमारी। सुबोध, मैं जानना चाहूँगा कि लोकल में और ओवरऑल कौन आपके आदर्श खिलाड़ी रहे, या मैं रांची के कहूँ या पूरी दुनिया के?
भैया मैं लोकल में मैं एक प्लेयर को आदर्श नहीं बोलूँगा, जितने भी मेरे सीनियर्स थे, मैं क्योंकि पर्सनली मुझे सीखने का बहुत शौक
नहीं नहीं, मेरा कहना है ना सुबोध कि जैसे बहुत लोग हैं, जैसे आज भी बच्चे खेल रहे होंगे तो उनको अंदर से आता है कि मैं सुबोध के जैसा खेलूं। मैं वो, वो कोई एक प्लेयर तो जरूर रहा होगा जो आपको, जिसने आपको सबसे ज़्यादा ये किया, आकर्षित किया।
आकर्षित, मैं सच बोल रहा हूँ कि मुझे ऐसा मतलब आकर्षित सभी लोग करते थे, क्योंकि मैं गेम देखने के लिए जाता था, उनका डेडिकेशन, गेम का स्टाइल, तो मैं पर्टिकुलर किसी एक प्लेयर को देखता नहीं था। लेकिन मैं एक एक थोड़ा मुझे अच्छे लगते थे वो, उनका जो एक सिरसा में राजा भैया बोल के थे, तो उनको मैं थोड़ा नोटिस करता था।
हाँ।
और एक जो एजी में है राजूदा, तो उनका गेम वो मतलब खेलते थे, टॉप क्लास के खेलते थे।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो और बोलूँ तो मैं मतलब सभी पोजीशन का कुछ कुछ है प्लेयर फेवरेट मेरे। स्टॉपर में मुझे जो एजी में है और एक उनका मलिक भैया, और जो मैं फ़र्स्ट में देखा हूँ मलिक भैया को, नहीं नहीं मलिक भैया जो एजी झार पुलिस में हैं और एक और एक एजी में भी स्टॉपर है, उनका नाम मैं भूल रहा हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा, पर वो भी बहुत कूल थे।
एजी मलिक जो झारखंड पुलिस में। हाँ, झारखंड पुलिस। हाँ।
और गोलकीपर में मैंने देखा है पहले तो वो ओम प्रकाश ठाकुर को, आ, जो कि एक मोहन बगान का गेम होता था यहाँ पे इरबा गोल्ड कप में, तो वो गोलकीपर थे।
हम्म। हाँ।
उससे पहले मैं मतरूदा को देखा था। तो ये सब अलग अलग पोजीशन के अलग अलग मेरे मतलब आदर्श खिलाड़ी रहे हैं। और स्ट्राइकर में मैं बोलना चाहूँगा कि आदर्श में मैं संत जॉन्स के कुछ खिलाड़ी जो सीनियर्स थे, जैसे अजीत तीगा हो गए, सचिन और कुछ रोशन कुजूर, कुछ कुछ नाम, तो बहुत बहुत तेज़ तरार थे वो बहुत, क्योंकि वो लोग मुझे मुझे भी आज भी याद है एक सुब्रतो कप के मैच में मुझे जोसेफ सर बाहर बैठा के रखे थे।
उनका सपोर्ट आपको मिला?
जब सारे सीनियर्स आकर देखे कि सुबोध बाहर बैठा हुआ है तो मुझे बोल रहे कि तुम क्यों नहीं खेल रहे? मैं बोला सर मुझे चांस नहीं दे रहे। फिर सब लोग हाफ टाइम के बाद जाकर वहाँ सर को कन्विंस किया और मुझे सेकंड हाफ में ग्राउंड पे उतारे। तो उसमें से दुतीदा थे और साबिर, चरण, ये सब सभी सपोर्ट करके फिर ग्राउंड में मुझे उतारे और वो गेम हम लोग वन वन ड्रॉ किए। बाद में पेनल्टी में एक गोल से हम लोग लॉस कर रहे थे वो गेम, फिर उतरे और मैंने कुछ गोल तो नहीं मारा पर गेम को चेंज किया मैं जाकर। तो आदर बाहर के खिलाड़ियों में मैं बोलूँगा कि आ, मेरे मैं जिनको देख के सीखा हूँ, जो गेम स्टाइल मैंने कॉपी किया है वो फ्रैंक लैम्पर्ड Chelsea के और स्टीफन जेरार्ड, जो कि जिस अंदाज से वो खेलते थे, मैं आपने शायद मुझे छोटे में खेलते हुए देखा होगा, मैं शूटिंग बहुत करता था, तो उनको देख के मैं आ, कुछ बहुत कुछ सीखा हूँ।
Thank you. हम्म। नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
जो दीपक से कुछ कुछ पासे पासेस होते हैं वो उनको वो जो गेम देख के मैं सीखा हूँ। मुझे मतलब, और ये भी मैं एडवाइस करना चाहूँगा जूनियर्स को, क्योंकि सब कुछ आप कोच से नहीं सीख सकते हैं, आपको गेम देखना है सीखने के लिए क्या एक्स्ट्रा कुछ कर सकते हैं। तो टीवी देख के भी मैं बहुत कुछ सीखा हूँ।
मतलब एक गुरु इनके टेलीविज़न भी है <laughs> ये कहा जा सकता है। तो प्यारे दोस्तों, हम लोगों ने आज बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ समझा अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी SUBODH KUMAR Mahto से, और बहुत ही अच्छी बातें कही इन्होंने और अच्छी तरह से समझाया है बारीकी से फुटबॉल को खिलाड़ियों के लिए। और सुबोध, मैं एक और ये जानना चाहूँगा कि नए खिलाड़ी जो हैं, जो अभी खेलना शुरू कर रहे हैं, किस चीज़ पर फोकस करें वो सबसे ज़्यादा?
सबसे ज़्यादा अभी तो अगर खेलना है तो पहले तो फुटबॉल के अलावा कोई माइंड में होना नहीं चाहिए, और प्रैक्टिस टेक्निकली स्ट्रांग होना चाहिए, पावर होना चाहिए। अभी पावर लाइक पावर स्पीड, अगर मेरा जो नॉलेज है फुटबॉल का, कम बॉडी कम हाइट है, स्पीड और स्ट्रांग होना है अगर आपको बड़े लेवल पे जाना है, खेलना है तो। तो उसके लिए क्या है, डेली आपको प्रैक्टिस करना है। कभी भी प्रैक्टिस स्किप नहीं करना चाहिए। आप खाना स्किप करते हैं क्या एक दिन भी?
नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ,
अगर आप एक दिन नहीं खाएँगे तो क्या होगा? कमज़ोर फील होता है।
कमज़ोर फील होता है, बिल्कुल।
तो अगर आप डेली का हैबिट करेंगे, अगर आप एक दिन भी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं कुछ कमी महसूस होगा।
हम्म।
तो हमारा जो जो लाइफ है, आज भी जितना साल भी भी खेला हूँ मैं, आज भी मैं दो टाइम प्रैक्टिस करता हूँ अभी भी, और तब भी मैं एक दिन भी एब्सेंट नहीं करता था प्रैक्टिस। जो एक सफलता का जो एक अच्छे से अच्छे खिलाड़ी, सिर्फ मैं नहीं, जितने भी सारे बड़े प्लेयर्स हैं उनका यही है कि वो एक दिन भी प्लेयर्स प्रैक्टिस स्किप नहीं करते हैं। और करते करते कुछ मोटिवेट मिलता है। मैं भी खुद से ऐसा एक लड़का था कि जो मोटिवेशन स्टोरीज न्यूज़पेपर पढ़ता था तो किसी का स्टोरी देखने से लगता था कि ये कैसे हो गया। मुझे आज भी याद है, मैं एक मैं पेपर खोलता हूँ तो पहले स्पोर्ट्स पेज खोलता हूँ, तो मैं देखता था कि ये लड़का जो कभी कोई कंट्री क्रिकेट के बारे में तो ज़्यादा आता था, तो मैं क्रिकेट का ही कहानी सुनाना चाहता हूँ। यूसुफ योहाना एक पाकिस्तान का था, उनका स्टोरी बोल के रिक्शा चलाते थे। हम लोग मजाक सोचते थे कि ये, ये बन गया तो ऐसे मतलब बोल रहा है, बट मैं खुद अपने ज़िंदगी में जो कि मेरे फादर, अगर मैं बोलूँ फादर को कि पापा मुझे एक साइकिल चाहिए, वो भी मतलब साल दो साल तीन साल भी लग सकता है ख़रीदने के लिए।
बोल रहा है।
तो वो सिचुएशन से मैं गुजरा हूँ, तब मुझे महसूस हुआ कि अगर प्लेयर चाह ले कि मुझे कुछ करना है तो वो ज़िंदगी में कुछ भी कर सकता है, चाहे वो किसी भी लाइन में हो। ये ज़रूरी नहीं कि आप फुटबॉल या स्पोर्ट्स में कुछ, किसी भी स्पोर्ट्स में किसी भी लाइन में, तो वो गोल के पीछे सीधा ही जाना है। आप इधर उधर भटकोगे तो फिर वो हमेशा आपको उसी तरह से रिजल्ट मिलेगा।
तो प्यारे दोस्तों, आज हम लोगों ने जाना, सीखा, समझा हमारे छोटे भाई अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल खिलाड़ी SUBODH Kumar Mahto से। बहुत ही अच्छी बातें कही इन्होंने। और आपको आपके अंदर पैशन होना चाहिए और जो आपका जुनून है वो सही रास्ते पे जाना चाहिए। अगर आप फुटबॉल प्लेयर बनना चाहते हैं तो इन्होंने भी ठीक वही बात कही जो पहले भी आ, कुछ लोगों ने कहा है, discipline must, physical mentally mentally आपको एकदम प्रिपेयर रहना है। आ, क्योंकि आज ये आ, जिस मुकाम पर है ये ऐसे नहीं आए, आ, बहुत तकलीफ़ें सही हैं इन्होंने। रांची से काफ़ी दूर है इनका घर और साइकिल से आना जाना वाकई बहुत कम लोग ही ऐसा कर पाते हैं। आपको भी अगर समय मिले, आप भी अगर इंटरेस्टेड हैं, कुछ बनना चाहते हैं, अच्छे मुकाम को पाना चाहते हैं, तो आप ज़रूर आएँ सुबोध के पास, उनसे टिप्स लें, उनसे मिलें, उनसे सीखें। तो सुबोध, आप को मैं Raj Studio Wala की ओर से, अपने तमाम दर्शकों की ओर से और विशेषकर मेरी ओर से दिल से आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने इतने व्यस्त समय में ही मैं भी हमारे लिए समय निकाला है। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद सुबोध, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो प्यारे दोस्तों, आज हम लोगों ने मिला अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी SUBODH Kumar Mahto से। आशा करता हूं कि आप इनकी बताई हुई बातों पे अवश्य ध्यान देंगे। अगर आप एक अच्छा खिलाड़ी बनना चाहते हैं तो आप ज़रूर ध्यान दें। बहुत ही आ, अच्छे सुझाव दिए इन्होंने। और अब मैं फिर कोशिश करूंगा आने वाले दिनों में भी कि मैं आपको और भी लोगों से मुलाकात कराऊं। आप अपना सुझाव, अपना प्यार, अपना आशीर्वाद हमें देते रहें, जैसा कि आप पहले भी देते आए हैं। तो अंत में मैं एक बार फिर से आप सबों को आप सबों को कहना चाहूँगा कि प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ आप हम सबों को विदा दीजिए। Raj Studio Wala में कैमरा में विजय कुमार के साथ मैं आपका दोस्त बिपिन पी कुजूर, आप सबों को मेरा प्यार भरा जोहार।